बालों को इतनी तेजी से लंबा और घना करतेगा ये तरीका देखकर आप भी खुच चौक जाएंगे नमस्कार दोस्तों स्वागत है हमारे चैनल में बहुत ही खास और बहुत इंपोर्टेंट वीडियो के साथ है दोस्तों लंबे काले बाल खुबसूरती बढ़ाने और परसनाल्टी को बहतर दिखाने का काम करते हैं इसलिए सभी लड़कियां लंबे काले और घने बाल पाना चाहती है वहीं मौडलिंग जैसे प्रोफेसन में भी महिलाओं को बाले की जगवत पड़ती है जिनके बाल लंबे स्टॉंग और साइनी हूं उजही महिलाओं की लेकिन कई बार लाग कोसिस करने के बाद भी लोगों के बालों की ग्रोफ बहुत ही धीमे होती है और उनके बाल जल्दी जल्दी नहीं बढ़ते लंबे और घने बाल पाना कोई आसान काम नहीं है लेकिन इसके बाद भी बालों के लंबा होने की कोई गारंटी नहीं होती दोस्तों यह तरीका जो आज हम आपको बताने जा रहे हैं और आपके लंबे बालों का सपना अधूरा रह जाए तो वीडियो को आन्ते तक जरूर देखें नमबर एक दोस्तों बालों को बढ़ाने के लिए आप इलुएरा जल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं यह स्कैल्प की सफाई और बालों की मोशराई जो कंडिशनिंग करता है अगर आपका स्कैल्प साफ है तो कई सारी बालों की समस्यों को दूर कर देगा नमबर दो, दोश्तों, सिर्प का सिर्का बालों के लिए बहुत ही फायदमत होता है जिसकी वज़े से सिर्की तुचा साफ होती है और pH संतुलन बना रहता है सिर्का सिर्का बालों में लगाने से आप इसे बाल धोने के पानी में मिला सकते हैं जिससे बाल लंबे मजबूत बनेंगे नमबर तीन दोश्तों बायोटीन बालों को स्वस्त रखने में काफी ज़्यादा मदगार होता है इसलिए ये भी आपके हेर ग्रोथ के लिए बेस्ट आप्सन है इसका इस्तिमाल करने के लिए आपको थोड़ा सा जैतून या फिन नारियल का तेल लेना है और उसमें दो से तीन चम्मच बायोटीन की गोलियां मिला देना है केवल आप दो से तीन बायोटीन की गोलिया उसमें मिलाएं इस mixture को आप रात में बालों में लगा का सुबह अची तरह से धोलें नमबर चार दोस्तों प्याज में मौजूद सल्फर बालों की जड़ों को मजबूत बनाता है और तेजी से ग्रोथ करवाता है बालों में प्याज का रस इस्तिमाल करने के लिए प्याज को आप काट कर इसके रस को निकाल लेजिए इस प्याज को रस को सिर की तवचा पर और बालों की जड़ों पर अच्छे से लगाएं करीब 15 मिट के बाद किसी माइल्ड सेंपू से बालों को धोलें